हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन का बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और आसान सा नाश्ता, जो कि आप फटाफट से बना सकते हैं और सभी को पसंद भी आएगा। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए देखते हैं रेसिपी। यहाँ पर मैंने लिया है एक कप के करीब बेसन, एक मिक्सिंग बॉल में डाल दिया है। और इसके बाद इस बेसन में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर कुछ मसाले। तो मसालों में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर और नमक। तो यहाँ पर सभी चीज़ें आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। और जो मैंने बेसन की क्वांटिटी ली है, आप अपनी ज़रूरत के अनुसार ले सकते हैं, जितना ज़्यादा या जितना कम आप बनाना चाहते हैं उसके अनुसार आप ये ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये दो लोगों के लिए नाश्ता मैं बना रही हूँ, अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो आप इसकी क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है मसाले डालने के बाद। इसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच के करीब फ्रेश दही। तो यहाँ पर ये फ्रेश दही ली है मैंने, ये इसमें मैं डाल रही हूँ। और इसके बाद इसे अच्छे से मिला देंगे, साथ में ऐड करेंगे पानी। तो इसका एक बैटर तैयार करना है, जैसे हम चीले के लिए बैटर बनाते हैं, थोड़ा सा बैटर हमें पतला रखना है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिलाएंगे। अगर हम ज़्यादा एक साथ डालेंगे तो बहुत इसमें गुठलियाँ भी पड़ जाती है और अच्छे से मिक्स भी नहीं होता। तो इससे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते ही मिलाएंगे इस तरीके से। देंगे थोड़ा पानी और फिर से इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर कोई भी सोडा या फिर इनो का यूज़ नहीं कर रहे इस नाश्ते को बनाने के लिए, ना ही कोई ऑयल का यूज़ करेंगे इसे बनाने के लिए। और इतना ज़्यादा आसान है कि आप इसे कभी भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, देख सकते हैं इसकी थिकनेस मैंने इस तरीके की रखी है, जैसे भी मैं डाल रही हूँ दोबारा से इसे बोल में अपने आप ये आराम से फ्लो हो जा रहा है। तो ऐसा ही रहना चाहिए बैटर। और इसके बाद गैस पे मैंने रख दिया है नॉन स्टिक तवा। तवे को हल्का सा ऑयल लगा के मैंने इसको अच्छे से टिश्यू पेपर से अच्छे से क्लीन कर दिया। इसके बाद जैसे हम डोसा बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से एक बड़ा स्पून इस तरीके से बैटर डालेंगे और अच्छे से फैला लेंगे। और बिल्कुल पतला सा हमें ये चीला जैसा तैयार करना है। आप देख सकते हैं कितना पतला मैंने बनाया है कि जो तवा है वो दिखाई दे रहा है। इतना पतला होना चाहिए, जितना पतला आप कर सके उतना पतला आप कर सकते हैं। इसके बाद ये एक मिनट भी नहीं लगता, ये एक तरफ से बहुत अच्छे से सिक जाता है। ये देखिए थोड़ी देर में सिक गया। इसके बाद थोड़ा सा और सेकेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं सेकेंगे नहीं तो ये टूटने लगेगा। तो ये सॉफ्ट रहना चाहिए इस तरीके से, जैसे रोटियां सॉफ्ट रहती है उतना ही सॉफ्ट होना चाहिए। ये देखिए, ओके, तो सिकने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लेता। तो नाश्ते को आप शाम की चाय के साथ फटाफट से तैयार कर सकते हैं और बिल्कुल यूनिक नाश्ता है, बिना तेल वाला। देखिए यहाँ पर मैं बना रही हूँ दूसरा, तो ये दूसरा भी मैंने बना लिया है और ये भी इतना ही पतला है। तो पतले पतले ही चीले जैसे एक तरह से शीट हमें तैयार करनी है। तो यहाँ पर मैंने ये दूसरा भी बना लिया, तीसरा भी बना लेते हैं और सारे बैटर से इसी तरीके से मैं बनाकर तैयार कर लेती हूँ। और ये मैंने तैयार कर लिया। इसके बाद मैं और भी जो बचे हुए बैटर हैं उसे बना लेती हूँ। तो सात से आठ शीट आराम से एक कप बेसन में बन जाती है। तो दो लोगों के नाश्ता तो परफेक्ट बनता है ये। देखिए मैंने यहाँ पर ये तीसरा भी बना लिया। और यहाँ पर आप सबसे मैं ये कहना चाहूँगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, तभी आप तक जो मेरी वीडियो है पहुँचेगी। बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि वीडियो आते ही आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो देखिए मैंने इसे दूसरी तरफ़ से पलट दिया है। तो फटाफट से बनाइए इस तरीके से और एक बार में ही परफेक्ट बनता है। ऐसा नहीं है कि आपने पहली बार बनाया तो सही नहीं बनेगा, बिल्कुल गारंटी है कि एक बार में ये नाश्ता परफेक्ट बनेगा। और यहाँ पर देखिए मैंने सात से आठ शीटें बना ली है पतली पतली सी, जैसे मैदे की बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से। और देखिए आपस में चिपक भी नहीं रही है, मैंने कोई भी ऑयल का यूज़ नहीं किया, घी बटर कुछ भी नहीं लगाया, फिर भी ये बिल्कुल नहीं चिपक रहे। तो इस तरीके से सारी शीटें बना लेनी है और थोड़ा इसे ठंडा कर लेना है, गर्म नहीं रखना है। और देख सकते हैं इसकी सॉफ्टनेस कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, जैसे रोटी रोटी सॉफ्ट होती है उतना ही सॉफ्ट है। और कुछ भी मैंने बैटर में अलग से नहीं मिलाया, जो भी मैंने आपको दिखाया वही मिलाया है। और देख सकते हैं बिल्कुल रोटी जैसा हमारा ये शीट तैयार हुआ है। और अब तैयार करते हैं एक बहुत ही अमेजिंग सा टेस्टी लाजवाब तड़का। और तड़का बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है तड़का पैन और इस पैन में डाल दिया मैंने दो चम्मच सरसों का तेल। तो यहाँ पर ये सरसों तेल मैं बना रही हूँ, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। और तेल जैसे गर्म होगा इसमें डालेंगे आधा चम्मच सरसों के दाने। तो ये काली वाली सरसों है, मोटी वाली, और बारीक कटी हुई दो से तीन हरी मिर्च है, ये डाल दिया है मैंने। और दस से बारह यहाँ पर करी पत्ते हैं, इसे भी मैंने बारीक ही कट किया है। और इसे अच्छे से मिला देंगे और मिलाने के बाद इसे करेंगे ठंडा। तो गैस मैंने ऑफ़ कर दी है, बहुत ज़्यादा इसे जलाना नहीं है, इसका कलर ऐसा ही ग्रीन रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने तड़के को अच्छे से ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद तीन से चार टेबल स्पून के करीब इसमें डाल देंगे पानी। साथ में यहाँ पर ऐड करेंगे नमक। तो नमक यहाँ पर थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हमने चीले के बैटर में भी नमक डाला हुआ है। और यहाँ पर डाल रही हूँ मैं नींबू, तो आधा नींबू का रस डाल रही हूँ और जो इसमें सीड्स चले गए मैं उसे बाद में निकाल दूँगी और इसे अच्छे से मिला देते हैं। अगर आपको इस ये नाश्ता थोड़ा सा मीठा भी चाहिए तो इसमें आप यहाँ पर दो से तीन चम्मच चीनी भी ऐड कर सकते हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देना है। तो यहाँ पर मैं इसे चटपटा बना रही हूँ, तीखा बना रही हूँ। यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा मिठास नहीं दे रही हूँ, आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी मिठास चीनी डालकर दे सकते हैं। अब इसे सिर्फ हमें अरेंज करना है जिससे कि हमारा नाश्ता देखने में भी अच्छा लगे। और इसके लिए यहाँ पर मैंने एक शीट ले ली है इस तरीके से और पूरी तरीके से शीट ठंडी हो गई है और बिल्कुल भी टूट नहीं रही है। और इसके बाद जो ये तड़का है हम थोड़ा थोड़ा इस तरीके से फैला देंगे। तो पूरी शीट पे इस तरीके से फैला देना है क्योंकि काफ़ी तीखा और चटपटा चटपटा सा ये हमारा तड़का बना है क्योंकि काफ़ी सारी हरी मिर्चें मैंने इसमें यूज़ की है। और इसके बाद आराम आराम से इसको थोड़ा सा टाइट हैंड से इसको फोल्ड करते जाना, इस तरीके से रोल करते जाना। तो जिस तरीके से मैं रोल कर रही हूँ उस तरीके से रोल करते जाना। तो रोल करने में हल्का फुल्का कहीं भी थोड़ा बहुत क्रैक आ सकता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप फोल्ड करते जाइए और ये ठीक दूसरी शीट लगाने के बाद ये ठीक हो जाता है। ये देखिए यहाँ पर मैंने दूसरी शीट लगा दी है और इस तरीके से मैं इसे फोल्ड कर देती हूँ। तो इसके ऊपर भी हम ये जो तड़के वाला मसाला है वो लगा देते हैं। साथ में अगर आपके पास हरा धनिया है थोड़ा सा हरा धनिया भी इस पर स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने देखिए तड़का लगा दिया है और दोबारा से इसको हम साथ साथ ही रोल करते हुए जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने रोल कर दिया है। तो दूसरी शीट आराम से इसके साथ रोल हो जाएगी और अच्छे से पैक हो जाएगी।
और इसके बाद इसके ऊपर लगाना है टूथपिक। तो तीन से चार टूथपिक इस तरीके से लगाना है ताकि हम इसे अच्छे से कट कर पाएँ और ये बिल्कुल भी खुले नहीं। तो इस तरीके से जब ये नाश्ता बना के तैयार करेंगे और सबको देंगे तो देखने में तो अच्छा लगेगा ही, खाने में बहुत ही टेस्टी और लाजवाब होगा। और इसके जो दोनों साइड है इस तरीके से कट करके हम हटा देंगे। तो यहाँ पर ये दोनों साइड मैंने हटा दिए हैं और इसके बाद इसको सेंटर से, टूथपिक के सेंटर से इसको कट कर लेंगे। जिस तरीके से मैं कर, कट कर रही हूँ वीडियो में बिल्कुल उसी तरीके से इसे कट करना है। ये देखिए इस तरीके से, तो हल्के हाथों से कट करना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, नहीं तो ये आपस में टूट जाएंगे सारे। और यहाँ पर देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा यूनिक और सुंदर लग रहा है। तो इस तरीके से आप ये Besan ka nashta बना सकते हैं। और जो बाकी बचे हुए रोल हैं वो भी मैं तैयार करके दिखाती हूँ। दूसरा तरीका भी मैं बताती हूँ कि किस तरीके से आप इसे फोल्ड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो शीटें एक साथ ही ले ली है, आप ऐसे भी कर सकते हैं और जैसे मैंने पहले किया वैसे भी कर सकते हैं। दोनों पे लगाना है ये तड़के वाला मसाला, तो बहुत ही ज़्यादा तीखा मसाला है ये। और इसके बाद इसे कर देना है फोल्ड। तो एक साथ ही हम दोनों को फोल्ड कर देंगे जिससे कि आराम से ये फोल्ड हो जाएगा। तो आप इस तरीके से भी ये तैयार कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ पर जो नारियल होता है उसे भी आप ग्रेट करके डाल सकते हैं। अगर आपके पास ताज़ा नारियल है तो वो भी यहाँ पर आप ग्रेट करके डाल सकते हैं, हरा धनिया भी डाल सकते हैं, जिससे कि नाश्ते में बिल्कुल ही अलग टेस्ट आ जाएगा। और ये देखिए मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है और कहीं भी इसमें क्रैक नहीं आया है। तो इस पर लगा देंगे टूथपिक और जैसे हमने पहले कट किया था बिल्कुल उसे वैसे ही कट करके तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने ये दूसरा भी तैयार कर लिया है और टोटल आठ शीटें बन के तैयार हुई है। तो इस तरीके से चार रोल हमारे बन के तैयार होंगे। दो दो रोल मैंने इसमें दो दो शीटें यूज़ की है एक रोल बनाने के लिए। आप चाहें तो तीन तीन भी कर सकते हैं। और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया और इस तरीके से बनाइए शाम की चाय के साथ फटाफट से बिना तेल वाला ये नाश्ता और सर्व कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से बेसन का ये नाश्ता और फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिए। मेरे साथ कमेंट करके शेयर कीजिए कि रेसिपी आपको कैसी लगी। और मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।